Class 12th physics unit 2, सेल का आंतरिक प्रतिरोध किसे कहते हैं और यह किन-किन बातों पर निर्भर करता है, इसको हम एक ट्रिक की मदद से समझेंगे। सेल का आंतरिक प्रतिरोध, internal resistance of a cell. सेल का आंतरिक प्रतिरोध नाम से ही पता चल रहा है कि ये सेल का जो प्रतिरोध है वो कहीं ना कहीं सेल के आंतरिक भागों से निकला हुआ प्रतिरोध है, इसलिए हम इसको आंतरिक प्रतिरोध कह रहे हैं। अब देखिए, सेल में विद्युत अपघट्य होते हैं और इलेक्ट्रोड होते हैं। तो सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है वो विद्युत अपघट्य जो धारा के मार्ग में रुकावट उत्पन्न करता है उसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। तो सेल का विद्युत अपघट्य जो है स्वयं धारा के मार्ग में जो रुकावट उत्पन्न करता है उसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध या internal resistance कहते हैं। इसे स्मॉल are से व्यक्त करते हैं। एक, एक resistance होता है, प्रतिरोध होता है, वो बाहरी प्रतिरोध होता है। यहाँ क्या बात हो रही है? आंतरिक प्रतिरोध की। और आंतरिक प्रतिरोध हमारा किससे निर्धारित हो रहा है? सेल का विद्युत अपघट्य जो है स्वयं धारा के मार्ग में जो रुकावट उत्पन्न करता है उसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं और इसे स्मॉल are से व्यक्त करते हैं। अब आंतरिक प्रतिरोध जो है सेल का वो मुख्य रूप से चार बातों पर निर्भर करता है और ये चार बातें आपको ट्रिक से याद करना है। ट्रिक क्या है? डी एस ऑब्लिक के टी, या यूं कहें D S अपान के टी। डी से हम लेंगे पहला पॉइंट हमारा, तो डी से हमारा पहला पॉइंट बनेगा डिस्टेंस या दूरी। तो इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी, डी से आप दूरी बोल लीजिए सीधे हिंदी में, तो इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी। अब देखिए डी और एस ये दो बढ़ेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा? बढ़ेगा। इसलिए मैंने डी एस ऐसे लिखा और फिर ऑब्लिक करके के टी लिखा है। तो ये दो बढ़ेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध बढ़ेगा और ये दो बढ़ेंगे तो आंतरिक प्रतिरोध घटेगा। बीच में मैंने ऑब्लिक लगा दिया ट्रिक में। तो इलेक्ट्रोडों के बीच की जो दूरी है, ये इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा? बढ़ जाएगा। ठीक है, हमने चैनल पर आंतरिक प्रतिरोध के बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन पहले कर लिया है, इसलिए मैं केवल यहाँ ट्रिक से आपको बता रहा हूँ। दूसरा है एस। एस मतलब सांद्रता, सरल हिंदी में है ना, एस का मतलब हम ले रहे हैं यहाँ पे ट्रिक में सांद्रता, मतलब विद्युत अपघट्य की अगर सांद्रता बढ़ी तो भी आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाएगा। तो देखिए डी दूरी, दूरी बढ़ी आंतरिक प्रतिरोध बढ़ गया, एस सांद्रता, सांद्रता बढ़ी आंतरिक प्रतिरोध बढ़ गया। तीसरा है के, के से हम बना रहे हैं क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल जो है कि विद्युत अपघट्य में जो इलेक्ट्रोडों के डूबे भाग का क्षेत्रफल है वो डूबे भाग का क्षेत्रफल बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध घट जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आब्लिक के बाद में मैंने इसको लिया है याद रखने की ट्रिक में, के क्षेत्रफल। तो ये विद्युत अपघट्य में इलेक्ट्रोडों के डूबे भाग का जो क्षेत्रफल बढ़ेगा तो आंतरिक प्रतिरोध घट जाएगा। और तीसरी बात, चौथी बात है ताप, टी ताप, टेम्परेचर। तो ताप बढ़ाने पर भी क्या होगा? आंतरिक प्रतिरोध घट जाएगा, क्योंकि ये भी मैंने यहाँ आब्लिक के बाद में लिखा है। तो ये चार बातें ट्रिक की आप दिमाग में रखिएगा। डी से बनाइएगा दूरी, एस से बनाइएगा सांद्रता, दूरी और सांद्रता बढ़ी आंतरिक प्रतिरोध बढ़ेगा। के से बनाइएगा क्षेत्रफल और टी से बनाइएगा ताप, क्षेत्रफल और ताप बढ़ने पर आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा? घट जाएगा। धन्यवाद।